नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लेकर आए हुए हैं census 2011 के महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर। ध्यान रखिएगा, ये वीडियो सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे छोटे बच्चे हो या फिर आप किसी भी कंपटीशन के एग्ज़ाम दे रहे हो, तो इतना जानकारी आपके पास में होनी चाहिए। ये प्रश्न हर हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, इसमें से एक प्रश्न आएगा ही, निश्चित है। इतनी जानकारी आपके पास में होनी चाहिए कि भारत में जनसंख्या का प्रारंभ कब हुआ और जब भारत में जनसंख्या प्रारंभ हुआ उस समय वायसराय कौन थे, जनसंख्या विभाजक दशक किसे कहते हैं, ये समस्त जानकारी आपके पास में होनी चाहिए। अभी वर्तमान समय में विश्व की जनसंख्या कितनी है, किस समय तक कितनी जनसंख्या जा सकती है, यहाँ पर हम ट्रिक के माध्यम से आपको बताएंगे कि आपको किस तरह से इसे याद रखना है। अभी वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा साक्षरता राज्य 1 2 3 4 5 कौन है, इन समस्त जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रदान कर रहे हैं। आपको इतना ही याद करना है, इससे ज़्यादा याद करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। आपको जनगणना 2011 से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण है, उन प्रश्नों को हम इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे रहे हैं। आइए हम स्टार्ट करते हैं आज की सबसे महत्वपूर्ण जनगणना 2011 के सवाल और उसका उत्तर देंगे आप। फिर उसके बाद में हम आपको बताएंगे सही आंसर क्या है। आइए सीधा चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, 1872 में प्रथम जनगणना हुआ, अधिकृत जनगणना 1881 में हुआ, तब वायसराय कौन थे? ये दोनों सन याद रखना है। भारत में जनगणना का प्रारंभ 1872 में हुआ था, लेकिन अधिकृत जनगणना की शुरुआत 1881 में, और उस समय वायसराय कौन थे? वायसराय कौन थे? लॉर्ड मैकाले, लॉर्ड रिपन या लॉर्ड डलहौजी या लॉर्ड लिनलिथगो। ध्यान रखिएगा, चारों की अपनी विशेषता है। लॉर्ड मैकाले को इंडियन पेनल कोड बनाने का श्रेय जाता है और भारत में जो शिक्षा पद्धति है उसके जनक कहा जाता है। लेकिन लॉर्ड रिपन, जब जनगणना हुआ उस समय लॉर्ड रिपन थे, ध्यान रखिएगा आंसर बी सही है। लेकिन लॉर्ड डलहौजी की जो हड़प नीति थी आप सभी जानते हैं, सबसे कम उम्र के, सबसे कम उम्र के कोई वायसराय थे या गवर्नर जनरल थे, वो थे लॉर्ड डलहौजी। और लॉर्ड लिनलिथगो, लॉर्ड लिनलिथगो अगस्त प्रस्ताव को इसके वायसराय माना जाता है। ये चारों ऑप्शन आपके बारे में जानकारी होनी चाहिए। आइए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। जनसंख्या विभाजक दशक कहलाता है। 1911 से लेकर 1921 तक की अवधि को विभाजक दशक कहलाता है। 1921 से लेकर 1931 तक या 1931 से लेकर 1941 तक या 1941 से लेकर 1951 तक। ध्यान रखिएगा, जनसंख्या विभाजक दशक कहलाता है। इस अवधि में भारत की जनसंख्या कम हुई थी। ध्यान रखिएगा, जनसंख्या विभाजक दशक क्यों कहते हैं? क्योंकि इस अवधि में भारत की जनसंख्या कम हुई थी। तो कौन सी दशक है जो भारत की जनसंख्या कम हुई थी, जिनको हम जनसंख्या विभाजक दशक के नाम से जानते हैं? ये प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। इसका सही आंसर 1911 से लेकर 1921 तक की दशक में दशक में भारत की जनसंख्या कम हुई थी। ये सही आंसर है। आइए क्वेश्चन नंबर next देखते हैं। 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को विश्व की जनसंख्या कितना पार कर गई थी? 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को, 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी है भाई, वो सत्तासी है वो 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी है, उसको जो है पाँच की जगह में एट करना है। ध्यान रखिएगा, पाँच की जगह में एट करना है। तो कितना पार गई थी? चार अरब, पाँच अरब, छः अरब या तीन दशमलव आठ शून्य अरब? क्या है सही आंसर? यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी एटी सेवन को विश्व की जनसंख्या कितनी पार गई थी? तो ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर हम आपको बता रहे हैं पाँच अरब, पाँच अरब, पाँच अरब चला गया था। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर बी है। आइए next क्वेश्चन, किस तिथि को विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में पहली बार मनाया गया था और आज भी मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो है 10 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी, ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी, दस अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी या ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी, किस तिथि को?
पहली बार जनगणना दिवस मनाया गया था और आज भी मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर हम बता रहे हैं। 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को विश्व की जनसंख्या 5 अरब पार कर गई थी। तब से इस तिथि को विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है। 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी, यानी कि बी आंसर सही है। 5 अरब पार हो गई थी, विश्व की जनसंख्या 5 अरब से पार हो गई थी, इसलिए इस तिथि को जो है विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है 11 जुलाई को। आइए next क्वेश्चन, 31 अक्टूबर 2011 को विश्व की जनसंख्या कितनी हो गई? 31 अक्टूबर 2011 को विश्व की जनसंख्या कितनी हो गई? 6 अरब, 7 अरब, 8 अरब या 5 अरब? 31 अक्टूबर 2011 को विश्व की जनसंख्या कितनी हो गई? आपको सही आंसर देना है। 6 अरब, 7 अरब, 8 अरब या 5 अरब। आपको तो हमने बताया था 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को 5 अरब पार हो गई थी, लेकिन 31 अक्टूबर 2011 को विश्व की जनसंख्या 7 अरब को पार कर गई। 7 अरब को पार कर गई दोस्तों, ध्यान रखिएगा, इसको जो है दोनों आंकड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो भी प्रश्न हम आपको यहाँ पर प्रस्तुत कर रहे हैं इसी स्वरूप में प्रश्न पूछा जाता है हर एग्जाम में। आप एक बार हमारे साथ में जुड़े तो हमेशा जिंदगी भर के लिए आप हो जाएंगे पास और आपको मिल जाएगी सरकारी नौकरी। आइए को next क्वेश्चन देखते हैं। भारत कब विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश हो जाएगा? भारत कब विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश हो जाएगा? 2040 में, 2042 में, 2045 में या 2050 में? ध्यान रखिएगा, ये विश्व जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार हम पूछ रहे हैं। भारत कब विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश हो जाएगा? 2040 में, 2042 में, 2045 में या 2050 में? इसका सही आंसर है, ध्यान दीजिएगा, विश्व जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार 2045 तक भारत विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश हो जाएगा। ये विश्व जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है। भारत 2045 तक विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश हो जाएगा दोस्तों। सी आंसर सही है। next आइए क्वेश्चन, भारत की कुल जनसंख्या विश्व की आबादी का लगभग कितना प्रतिशत है? भारत की कुल जनसंख्या विश्व की आबादी का लगभग कितना प्रतिशत है? 17% यानी कि 17% या 17.5% या 16% या 16.5%। आपको हम यहाँ पर जो बता रहे हैं ये विश्व जन जनगणना रिपोर्ट के आधार पर हम आपको बता रहे हैं, ध्यान रखिएगा। इसका सही आंसर हम आपको बता दे रहे हैं कि भारत की कुल जनसंख्या विश्व आबादी का लगभग 17.5 परसेंट, 17.5 परसेंट की आबादी है। टोटल पूरे विश्व की जितने भी जनसंख्या है, ध्यान रखिएगा। तो ये है हमारे आपकी जो जानकारी बता रहे हैं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये 17.5% को जो है हिस्से को जो है आप ज़रूर याद कर लीजिए, ये बहुत काम का है। ये बी आंसर सही है, ध्यान रखिएगा। One two one zero eight five four nine double seven total जनसंख्या है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, विश्व में तीसरे नंबर वाला सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। विश्व में तीसरे नंबर वाला सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है चाइना, भारत, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया। विश्व में तीसरे नंबर वाला सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश क्या है, आपको बताना है दोस्तों। चीन है, भारत है, अमेरिका है या ऑस्ट्रेलिया है। इसका सही आंसर आपको पता होगा। यहाँ पर जो है हमने सही आंसर जो ऑप्शन दिया हुआ है उसी में से चुनना है, शायद आपने चुन लिया होगा। हम आपको बता रहे हैं, ए में चीन दिया हुआ है पहले नंबर पर है, बी में भारत दिया हुआ है दूसरे नंबर पर है, सी में अमेरिका दिया हुआ है तीसरे नंबर पर है, यानी कि सी आंसर सही है, ये तीसरे नंबर पर ही है। ये तीन नाम आपको याद रखना पड़ेगा, चीन, भारत, अमेरिका, चीन, भारत, अमेरिका, चीन, भारत, अमेरिका, इसका क्रम है, याद रखना है। next क्वेश्चन, भारत के सर्वाधिक तीसरे नंबर वाला राज्य क्या है? भारत के सर्वाधिक तीसरे नंबर वाला राज्य क्या है? हम जनगणना के आधार पर बात कर रहे हैं, क्षेत्रफल के आधार पर बात नहीं कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल। क्या है क्रम तीसरे नंबर वाला? ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर हम आपको बता दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश एक नंबर पर है, महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर है, तीसरे नंबर पर बिहार है और चौथे नंबर पर पश्चिम बंगाल है। दोस्तों ये भारत की जनसंख्या है। भारत की जनसंख्या राज्यों में ये क्रम है, उत्तर महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम, ठीक है, उत्तर महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम, ठीक है। ये जो है चार नामों को क्रम को याद रखना है। कभी भी कोई भी प्रश्न इसी तरह का पूछ देता है। आपको हम next क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है गोवा, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम। गोवा, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, आप सभी जानते होंगे। ये जो एरिया है सभी जो है रिमोट एरिया है, तो इसलिए जो है हम चारों का ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है, ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर सिक्किम है। दोस्तों सिक्किम है इसका सही आंसर। सिक्किम बहुत पहाड़ी स्थान है, वहाँ पर रहने योग्य ज़मीन नहीं है, केवल पहाड़ ही पहाड़ है। उसके बावजूद भी इसकी राजधानी गुवाहाटी कहाँ पर है? राजधानी सिक्किम की राजधानी कहाँ स्थित है? सिक्किम की राजधानी कहाँ स्थित है? गुवाहाटी तो असम की है। सिक्किम की राजधानी लिखिए आंसर, सिक्किम की राजधानी क्या है? ठीक है, तो आपको जो है सिक्किम सही आंसर लिखना है। है सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात राज्य है। न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात राज्य है सिक्किम, मेघालय, हरियाणा, पंजाब। ध्यान रखिएगा, सबसे न्यूनतम, सबसे न्यूनतम जो है, आपको एक चीज़ें बता दें, 2011 के जनगणना के अनुसार अखिल भारतीय स्त्री पुरुष अनुपात 1000 पुरुष में नौ सौ तिरालीस, nine four three, nine four three, nine four three Bharat की है। यहाँ पर जो है न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात हरियाणा है, याद रखिएगा। ये 1000 में 879, बीच में 7 है, लेफ्ट में 8 है, राइट में 9 है। और सबसे ज़्यादा अनुपात जो है केरल है, एक हज़ार चौरासी, वन जीरो एट फोर, यानी कि पुरुष 1000 में स्त्री 1084 है। और सबसे कम हरियाणा में है, बीच में 7 करो, लेफ्ट में 8 और राइट में 9। आइए, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा या पंजाब। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य यानी कि आबादी जो बसा हुआ है वो फैल कर बैठा हुआ है या घना बैठा हुआ है, यानी कि ज़्यादा संख्या में बैठा हुआ है। तो आपको बताना है न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इसका जो, इसका जो सही आंसर है हम आपको बता रहे हैं अरुणाचल प्रदेश। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है पंजाब, क्या है हरि, क्या है अरुणाचल प्रदेश, सही आंसर है बी। अखिल भारतीय जन जनघनत्व जो है तीन सौ थ्री एटी टू व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो घनत्व वाला प्रदेश है बिहार, बिहार है, ठीक है। तीस, next क्वेश्चन है, तीसरे नंबर पर ज़्यादा शिक्षित राज्य हैं। ध्यान रखिएगा, हमने यहाँ पर 29 राज्य और 7 केंद्र शासित राज्य को जोड़ दिया है। तीसरे नंबर पर ज़्यादा शिक्षित राज्य है, ध्यान रखिएगा। हम आपको इसको कलमी बोलते हैं। एक आम का नाम है कलमी, एक आम का नाम है कलमी, ठीक है, केरल पहला नंबर पर है, दूसरे नंबर पर लक्षद्वीप है और तीसरे नंबर पर मिजोरम है, फिर चौथे में गोवा, पांचवे में त्रिपुरा। ये पांच याद रखना पड़ेगा। कलमी गोत्र, गोत्र मतलब कलमी आमा का ये गोत्र है, कलमी गोत्र, कलमी गोत्री बोलते हैं उसको, ठीक है। कलमी, कलमी एक आमा का नाम है। क से केरल, ल से लक्षद्वीप, मी से मिजोरम और फिर गोवा, फिर त्रिपुरा। ये पांच आपको क्रम याद रखना है। next आइए क्वेश्चन, सर्वाधिक जनजाति जनसंख्या वाला राज्य है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या आंध्र प्रदेश, कौन सा है? ध्यान रखिएगा, टोटल जनसंख्या, भारत की टोटल जनसंख्या का जो जनजाति प्रतिशत है वो 8.6% है और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य मध्य प्रदेश है और सबसे कम प्रतिशत वाला अनुसूचित जनजाति राज्य है मिजोरम। ध्यान रखिएगा, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य पंजाब हरियाणा में शून्य है, ठीक है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाला ध्यान रखिएगा, यहाँ पर दो प्रकार का है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला राज्य मध्य प्रदेश और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य, प्रतिशत वाला राज्य जो है मिजोरम और सबसे शून्य जो है पंजाब और हरियाणा है। पंजाब और हरियाणा में जनजाति समूह जीरो हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। next क्वेश्चन आ जाइए, हम next क्वेश्चन देखते हैं। नकारात्मक वृद्धि दर वाला एकमात्र राज्य है। नकारात्मक वृद्धि वाला, नकारात्मक वृद्धि दर वाला एकमात्र राज्य है नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या असम। कौन सा सही आंसर है? नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या असम। नकारात्मक वृद्धि दर, नकारात्मक वृद्धि दर वाला जो एकमात्र राज्य है वो है नागालैंड। और दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर में फिर से क्या आई है? ठीक है, दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर में फिर से कमी आई है 2011 में। देखेंगे आगे जो है 2011 में कमी आई है। पहले कब आया था? कब आया था आपको पता होगा, हमने आपको बताया है जनसंख्या में कमी आई थी दो उन्नीस सौ ग्यारह से लेकर 1921 तक की अवधि में। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। भारत में कब कब जातिगत जनगणना की गई? भारत में कब कब जातिगत जनगणना की गई? पहली बार और अंतिम बार 1921 2011, 1931 2011, 1941 2000 या 1941 2011। क्या सही आंसर है आपको बताना है। दोस्तों हम आपको बता रहे हैं 1931 में हुई जातिगत जनगणना के बाद 1931 में है जातिगत जनगणना हुई थी और 2011 में भी जातिगत जनगणना की गई, यानी कि बी आंसर सही है। 1931 और 2011 में जातिगत जनगणना की गई थी। ये दोनों ऑप्शन बहुत बहुत ही सटीक है, 1931 और 2011, यानी कि इसका सही आंसर बी है। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर बी है, आपको ये याद होनी चाहिए। इस तरह की क्वेश्चन जो है जरूर पूछा जाता है, हर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है ये प्रश्न। इसको अंडरलाइन कर लीजिए, इसको बार बार थोड़ा सा दोहराइए, दिमाग में बिठा लीजिए। next क्वेश्चन आते हैं, भारत की कौन सी जिला सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है? भारत की कौन सी जिला सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है? ठाणे महाराष्ट्र, या बी उत्तर 24 परगना पश्चिम बंगाल, या सी नॉर्थ ईस्ट जिला दिल्ली, या डी दिबांग अरुणाचल प्रदेश। क्या आंसर सही है आपको बताना है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला क्या है? सर्वाधिक जनसंख्या, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला पहले नंबर में ठाणे महाराष्ट्र है, दूसरे नंबर में उत्तर 24 परगना पश्चिम बंगाल है, और तीसरे नंबर में नॉर्थ ईस्ट जिला दिल्ली है। नॉर्थ ईस्ट जिला दिल्ली है। ध्यान रखिएगा, सबसे कम घनत्व वाला दिबांग अरुणाचल प्रदेश है। ठीक है, यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य ठाणे है। आइए next क्वेश्चन देखते हैं। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला है, सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला है। अब जिला पूछ रहे हैं हम जो है, सरछिप मिजोरम, एंजॉल मिजोरम, या अलीराजपुर मध्य प्रदेश, या उपरोक्त में से कोई नहीं। सर्वाधिक साक्षरता दर वाले राज्य, सर्वाधिक साक्षरता दर वाले राज्य जो है कौन सा है? ध्यान रखिएगा, ये सरछिप मिजोरम और एजाल मिजोरम, ये दोनों को संयुक्त रूप से पढ़ा जाता है। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला पूछ रहा है, आपको राज्य नहीं पूछ रहा है। सर्वाधिक साक्षरता जो है मिजोरम में सरछिप जिला और एंजॉल, एजॉल जिला जो है, ये दोनों जिला जो है सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वाला जिला है। सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला है अलीराजपुर, सबसे कम, ध्यान रखिएगा, सबसे कम यह मध्य प्रदेश में है। आइए चौथे नंबर पर कौन सा लिंगानुपात वाला राज्य है? चौथे नंबर पर कौन सा लिंगानुपात वाला राज्य है? ध्यान रखिएगा, लिंगानुपात वाला राज्य जो है पहले नंबर में केरल है, दूसरे में तमिलनाडु है, तीसरे में आंध्र प्रदेश है, चौथे में छत्तीसगढ़ है। आपको कौन सा चुनना है? चौथे नंबर वाला बताना है। क्या ये क्रम सही है या नहीं है?
या आंध्र प्रदेश छत्तीसगढ़ में कंफ्यूजन है। पहला वाला केरल तो समझ आता है, फिर तमिलनाडु समझ आता है, फिर आंध्र प्रदेश का समझ नहीं आ रहा है, छत्तीसगढ़ का समझ नहीं आ रहा है। याद रखिएगा दोस्तों, ये जो हमने आपको क्रम बताया है बिल्कुल सटीक क्रम है। ये सही आंसर है केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़। चौथा नंबर पर है छत्तीसगढ़। ध्यान रखिएगा, इसका सही आंसर डी है। आपको ये सब याद कर लेना है। आइए हम, शायद मुझे लगता है ये लास्ट क्वेश्चन होगा। लास्ट क्वेश्चन क्या है? देश में 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाले कितने नगरीय समूहन है? यानी कि 50 लाख से अधिक वाले राज्य कितने संख्या में है, आपको बताना है। दोस्तों बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं। इसका सही आंसर क्या हो सकता है, शायद आपको पता होगा। आठ, आठ, आठ नगर है, आठ शहर है, महानगर है, जिसमें पहले नंबर पर मुंबई आता है, दूसरे नंबर पर दिल्ली आता है, तीसरे नंबर पर कोलकाता आता है, चौथे नंबर पर चेन्नई आता है, पांचवें पर बंगलुरु आता है, छठवें पर हैदराबाद आता है, सातवें पर अहमदाबाद आता है और आठवें पर पुणे आता है। ध्यान रखिएगा। और 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले तिरपन नगर है, तिरपन नगर है दोस्तों। और 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाले आठ, आठ शहर है, आठ, आठ शहर। एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, देश में 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाले आठ नगरीय समूहन है, जबकि देश में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले तिरपन नगर है, 53 नगर है। ये थी हमारी 20 मोस्ट इम्पॉर्टेंट जनगणना 2011 से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जिन्हें हर एग्जाम में पूछा जाता है। कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं है जिसमें से न पूछा गया हो। और हम सेलेक्टेड क्वेश्चन को आपके लिए लेकर आ रहे हैं, लेकर आए हुए थे और प्रतिदिन लेकर आते हैं। आप इसका फ़ायदा उठाइए। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप एक आईएएस ऑफिसर बने, आईपीएस ऑफिसर बने या किसी गवर्नमेंट जॉब पर नियुक्त प्राप्त करें। यही हमारी आशा और अपेक्षा भी है। हमारे आशीर्वाद आपके साथ में हमेशा रहेगा। हम आपके लिए रोज़ इसी तरह कोशिश करेंगे कि general knowledge या general study हम आपको जानकारी दें। दोस्तों साढ़े बारह बजे वाला में भी आप आ सकते हैं करंट अफेयर्स में। Thank you, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।